आप सभी लोग न्यूज़पेपर पढ़ते हैं तो मुझे लगता है कि आप लोगों ने पढ़ भी लिया होगा कि जो BIMSTEC संगठन है ना, इसकी सत्रहवीं मंत्री स्तरीय बैठक हुई है अभी हाल ही में। और याद रखिए, ये सभी अभी भी जो भी आपकी इस तरह की मीटिंग हो रही है वो सभी आपकी वर्चुअल माध्यम से हो रही हैं, क्योंकि आपने देखा है कि कोरोना किस तरह से अपने पैर पसारे हुए हैं, ठीक है, वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से एक तरह से होती हैं। और आपने देखा होगा कि इसमें आपके एस जयशंकर जो विदेश मंत्री हैं उन्होंने भाग लिया है और श्रीलंका की अध्यक्षता में की गई है ये मीटिंग, ठीक है। और याद रखिए आप लोग इस तरह के क्वेश्चंस आपके प्रीलिम्स में पूछे जाते हैं, फिर चाहे आप लोग स्टेट PCS का प्रीलिम्स दे रहे हो या सिविल सर्विस का प्रीलिम्स दे रहे हो या फिर आपका वन डे एग्जाम हो, हर जगह इस तरह के संगठनों से आपके क्वेश्चंस आते हैं। इसीलिए मैं बार बार बोल रहा हूँ कि कम से कम आप लोग जिस भी परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं तो उसके पाँच से सात साल के क्वेश्चंस पेपर उठा के देख लीजिए, तो आपको मालूम तो हो जाएगा कम से कम कि क्वेश्चंस किस तरह के पूछे जा रहे हैं अब, ठीक है। तो आपने देखा है हाल में, और एक आपका संगठन है BIMSTEC और दूसरा है सार्क। इनके बारे में हम लोगों ने बड़े विस्तार से बात की हुई थी कि इनमें कौन-कौन से देश शामिल हैं, कब इसकी स्थापना हुई है, ठीक है। तो ये सभी आप लोगों को देख भी लेना चाहिए। एक महत्वपूर्ण संगठनों के नाम से आपकी प्लेलिस्ट सूची बनी हुई है, उसमें सभी डले हुए हैं और इनसे हमेशा क्वेश्चंस आते हैं, एक दो क्वेश्चन, दो तीन चार क्वेश्चंस आते रहते हैं हर परीक्षा में आपके, ठीक है। देखिए ये हमारी प्यारी पृथ्वी और जिसे आप लोग गोला कहते हैं, और इसमें देखेंगे आप लोग हमारा प्यारा भारत एशिया में पड़ता है, ठीक है। और अपने पड़ोसियों की बात करें तो ये श्रीलंका हो गया, बांग्लादेश, म्यांमार, भूटान, नेपाल, ये आपका पाकिस्तान दोस्त आपका, और अफगानिस्तान। ऊपर आप देखेंगे चाइना है, ठीक है। अफगानिस्तान से भी हमारी सीमा लगती है, पीओके वाला जो पाकिस्तान के कब्जे में है ना, उससे सीमा लगती है, ठीक है। और ये बांग्लादेश से सबसे ज़्यादा सीमा लगती है हमारी, ये भी आप लोग याद रखिएगा। एक आपका देश है, यहाँ देखिए जलीय सीमा लगती है मालदीव से, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। और श्रीलंका से भी हमारी जलीय सीमा लगती है। पाक जल डमरू है ना जो, ये श्रीलंका और भारत को अलग करता है एक तरह से। एक क्वेश्चन भी कई बार आपका पूछ लेता है कि पाक जल डमरू किन दो देशों को अलग करती है, तो अधिकतर बच्चे क्या करते हैं कि आपने देखा होगा कि पाकिस्तान और भारत कर देता है, लेकिन आपको याद रखना है श्रीलंका और भारत को अलग करती है, ठीक है, दोनों देशों के बीच में है। आप देखेंगे हाल ही में भारत के विदेश मंत्री ने BIMSTEC की सत्रहवीं मंत्री स्तरीय बैठक में हिस्सा लिया है और श्रीलंका की अध्यक्षता में यह बैठक वर्चुअल माध्यम से आयोजित की गई है। और बैठक में भारत के पक्ष की बात करें तो भारत की प्रतिबद्धता बैठक के दौरान भारत ने BIMSTEC ढांचे के तहत आगे भी क्षेत्रीय सहयोग बढ़ाने और संगठन को मजबूत, जीवंत, अधिक प्रभावी और परिणाम उन्मुख बनाने के प्रति प्रतिबद्धता जाहिर की है। प्रगति की बात करें तो बैठक में भारत द्वारा आतंकवाद, ट्रांसनेशनल क्राइम, परिवहन एवं संचार, पर्यटन एवं पर्यावरण और आपदा प्रबंधन आदि विभिन्न क्षेत्रों में हुई प्रगति को रेखांकित किया है। और आप समझिए एक ऐसी समस्या है कि जिससे हर देश एक तरह से आप समझिए जूझ रहा है। आतंकवाद से देख लीजिए आप लोग कि एक तरह से पाकिस्तान आतंक को जन्म देता है, वो भी जूझ रहा है। समझ रहे हैं आप लोग? आपके देश में तो बड़ी सुरक्षा है हमारे देश में कि हम कहीं जा सकते हैं, आ सकते हैं। पाकिस्तान का और अफगानिस्तान का तो ये हाल है कि घर से बच्चे स्कूल जा रहे हैं, घर से आप ऑफिस जा रहे हैं, लौट के आएंगे भी या नहीं आएंगे ये भी क्लियर नहीं रहता है, ठीक है। तो यानी कि हम ठीक ठाक सुरक्षित देश में रह रहे हैं और मुझे लगता है कि ये नेता अगर अपना धर्म निभाते तो हम और सुरक्षित हो जाते। बैठक का अगर परिणाम की हम बात करें तो बैठक के दौरान श्रीलंका में आयोजित होने वाली आगामी BIMSTEC शिखर सम्मेलन में अपनाने हेतु BIMSTEC परिवहन कनेक्टिविटी मास्टर प्लान का समर्थन किया गया है। और भारत के उत्तर पूर्वी राज्य इस मास्टर प्लान का महत्वपूर्ण हिस्सा है क्योंकि कई सड़कें और नदी लिंक इस क्षेत्र से गुजरते हैं। और याद रखिए जैसे उत्तर पूर्व की बात कर रहे हैं तो भारत का ये हिस्सा कहलाता है, ठीक है। इन्हें भी आप लोग देखते रहिएगा। BIMSTEC चार्टर को जल्द अपनाने का आह्वान भी इसमें किया गया है। और बैठक में आपराधिक मामलों में आपसी कानूनी सहायता पर कन्वेंशन, राजनयिकों और प्रशिक्षण अकादमियों के बीच सहयोग और कोलंबो श्रीलंका में BIMSTEC प्रौद्योगिकी हस्तांतरण सुविधा की स्थापना से संबंधित तीन समझौतों समझौता ज्ञापनों का समर्थन भी किया गया इस मीटिंग में। इस ओर भी ध्यान आकर्षित किया गया है कि भारत में स्थापित BIMSTEC centre for weather and climate आपदा संबंधी प्रारंभिक चेतावनी प्रदान करने के लिए अत्याधुनिक सुविधा के साथ पूर्णतः कार्यात्मक है। और आप लोगों को बता दूं, आपकी मुख्य परीक्षा में क्वेश्चंस आते रहते हैं इस तरह के, और आप देखते होंगे कई स्टेट PCS में तो डायरेक्ट संस्थानों से भी क्वेश्चंस आ जाते हैं, ठीक है। और चिंताओं की बात करें तो एक रोहिंग्या शरणार्थियों का मामला है, जिसमें आपने देखा है कि म्यांमार और बांग्लादेश के संबंधों में तनाव उत्पन्न कर दिया है और का इसी कारण के सदस्यों के बीच सामंजस्य स्थापित करना मुश्किल हो रहा है। और आपने देखा होगा कि यहाँ सैनिक एक तरह से आप समझ सकते हैं ये है म्यांमार। और याद रखिए म्यांमार से कौन कौन से राज्य लगते हैं, मिजोरम, मणिपुर, नागालैंड और अरुणाचल, क्योंकि आपने देखा है कि यहाँ तख्ता पलट कर दिया है, सेना ने अपने हाथों में यहाँ की शासन प्रशासन की पूरी जिम्मेदारी ले ली है, एक तरह से नेताओं को हटा दिया है। तो आप लोग तब भी देख रहे होंगे, ठीक है। और ये है बांग्लादेश, बांग्लादेश से भी आप लोग याद रखिए, इनसे आपका पश्चिम बंगाल हो गया, मेघालय, असम और त्रिपुरा, मिजोरम, ये सभी राज्यों को भी आप लोग याद रखा करिए कि किन से अंतर्राष्ट्रीय सीमा लगती है, किस राज्य की किस राज्य से सीमा लगती है, कितने राज्यों से सीमा लगती है, कितने देशों से सीमा लगती है, इस तरह के भी आपके क्वेश्चंस कई बार पूछ लिया गया है। कई बार आपने देखा होगा कि ये भी पूछ लेता है कि ऐसा कौन सा राज्य है जिसकी तीन देशों से सीमा लगती है। तो देखिए सिक्किम नेपाल, चीन और भूटान से सीमा लग रही है इसकी। तो इस तरह के क्वेश्चंस मैं बार बार बोल रहा हूँ, कई बार आ चुके हैं। पश्चिम बंगाल को भी आप देख सकते हैं, नेपाल से लग रही है, भूटान से लग रही है और बांग्लादेश से लग रही है, इसकी भी तीन देशों से लग रही है, ठीक है। उसके बाद देखेंगे इसमें संगठन के काम को कुछ हद तक प्रभावित किया है, क्योंकि इसके कारण एक सामान्य चार्टर विकसित करना संभव नहीं हो सका है। अगर बिम्सटेक के बारे में हम लोग बात करें तो इसका पूरा नाम है Bay of Bengal Initiative for Multi Sectoral Technical and Economic Cooperation. याद रखिए आपके Bank के जो एग्जाम होते हैं उनमें फुल फॉर्म भी पूछ लेता है कई बार, कई परीक्षाओं में। और यह याद रखिए एक क्षेत्रीय संगठन है एशिया में, और इसमें आपके सात देशों में से पांच देश यानी कि टोटल आपके इसमें सात मेंबर हैं, सात देश सदस्य हैं इसके। बांग्लादेश, भूटान, भारत, नेपाल, श्रीलंका। बांग्लादेश, भूटान, भारत, नेपाल, श्रीलंका। एक बार मैप्स में देख लीजिए आप लोग, ठीक है। ये आप देखेंगे भारत, श्रीलंका, भूटान और बांग्लादेश, ये है नेपाल, ये पांच देश शामिल हैं इसमें। और दो देशों की बात करें तो इसमें आप देखेंगे ये सभी आपके दक्षिण एशिया के हो, दो म्यांमार, म्यांमार और थाईलैंड दक्षिण पूर्व एशिया के हैं, जिसमें आप देखेंगे म्यांमार आपका ये हो गया और थाईलैंड ये हो गया। ये आपके सात देश हैं। यहीं आप लोगों को बता देता हूं, ठीक है, कि देखिए सार्क एक है दक्षिण एशियाई सहयोग संगठन, इसकी स्थापना आप देखेंगे 8 दिसंबर 1985 को हुई थी। इसका मुख्यालय आपको काठमांडू नेपाल में देखने को मिलेगा। इसमें आप देखेंगे अफगानिस्तान है आपका, ये आपका अफगानिस्तान है, और बांग्लादेश है आपका, भूटान भी इसमें शामिल है, भारत भी इसमें शामिल है, मालदीव्स यहाँ देखते हैं ना आप लोग, एक देश है मालदीव्स, ठीक है, ये भी आपका शामिल है। और याद रखिए इसमें पाकिस्तान भी आपका शामिल है और श्रीलंका है। लेकिन याद रखिए आपने BIMSTEC में ना तो आपका पाकिस्तान शामिल है और ना ही आपका मालदीव शामिल है, लेकिन सार्क में ये दोनों देश हैं। ये भी आप लोग याद रखिए, कई बार पूछ लेता है, ठीक है। उसके बाद आप देखेंगे तो यह भारत और पाकिस्तान के बीच मतभेदों के चलते दक्षिण एशियाई क्षेत्रीय सहयोग संगठन यानी कि सार्क के महत्वहीन को महत्वहीन हो जाने के कारण भारत को अपने पड़ोसी देशों के साथ जुड़ने का एक नया मंच भी प्रदान करता है, क्योंकि आप देख रहे हैं सार्क का क्या स्थिति बनी हुई है। अंतरक्षेत्रीय सहयोग पर ध्यान देने केंद्रित करने के साथ साथ BIMSTEC ने दक्षिण यानी कि सार्क और दक्षिण पूर्वी पूर्वी पूर्व एशियाई देशों के संगठनों के सदस्य देशों के साथ एक साझा मंच का निर्माण भी किया है। वर्तमान में आप देखेंगे BIMSTEC में पंद्रह क्षेत्रीय कार्य हैं करता है, जिनमें व्यापार हो गया, प्रौद्योगिकी हो गया, कृषि, पर्यटन, मत्स्य पालन, ऊर्जा, जलवायु परिवर्तन, ये सभी क्षेत्र इसमें शामिल हैं। उन्नीस सौ संतानवे में इसकी शुरुआत केवल छह देशों में को शामिल करते हुए की गई थी, यानी कि उन्नीस सौ सत्तावन में इसकी स्थापना हुई थी। बाद में आप देखेंगे 2008 में शेष नौ देश क्षेत्रों तक इसे विस्तारित कर दिया गया है, ठीक है। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा।
और इसके सचिवालय की बात करें तो आप देखते हैं इसका सचिवालय कहाँ है, ढाका बांग्लादेश में। ये भी आप लोग याद रखिए। इसके अगर उद्देश्यों के बारे में अगर आपसे पूछे तो इसका उद्देश्य है, देखिए आप सभी लोग जानते हैं कि जब कोई संगठन बनाया जाता है तो उसका कोई उद्देश्य तो होता है, किसी काम, खास काम के लिए तो बनाया जाता है। तो इसका मेन उद्देश्य है क्षेत्र में तीव्र आर्थिक विकास हेतु वातावरण तैयार करना, क्योंकि आप समझ रहे हैं कि हमारे जो भी पड़ोसी हैं काफ़ी अच्छा व्यापार हो सकता है, हमारे पास काफ़ी अच्छा मार्केट भी है, लेकिन आप देख रहे हैं सभी देशों में खटास बनी रहती है। सहयोग और समानता की भावना विकसित करना, सदस्य राष्ट्रों को साझा हित के क्षेत्रों में सक्रिय सहयोग और पारस्परिक सहायता को बढ़ावा देना और शिक्षा, विज्ञान और प्रौद्योगिकी आदि क्षेत्रों में एक दूसरे का दूसरे का पूर्ण सहयोग करना। और आप समझ भी सकते हैं कि देखिए सभी पड़ोसी हैं हमारे और हम लोग आसानी से इनसे व्यापार कर सकते हैं। अब आप ही सोच लीजिए, पाकिस्तान से अगर आपके अच्छे रिश्ते होते तो यहाँ से आप लोग आसानी से आप अफगानिस्तान जा सकते थे, ताजिकिस्तान जा सकते थे, तुर्कमेनिस्तान जा सकते हैं। अभी आपने देखा होगा कि यहाँ आप लोग चाबहार पोर्ट का निर्माण कर रहे हैं, ठीक है, और यहाँ से आप देख रहे हैं कनेक्टिविटी बढ़ा रहे हैं। अगर पाकिस्तान से हमारी दोस्ती होती तो डायरेक्ट ही हम लोग चले जाते। और आप समझ रहे हैं कि अगर चाइना से भी हमारी अच्छी दोस्ती होती और हम दोनों मिलके काम करते तो आप समझ सकते हैं कि दुनिया की सबसे ज़्यादा आबादी हमारे पास है, चाइना के पास और हमारे पास। पहले नंबर पर चाइना बना हुआ है, दूसरे नंबर पर पाकिस्तान, आपका भारत। और इनके पास आप देख सकते हैं कि बाजार भी है, लेकिन आपने देखा है कि दोनों देशों में बन नहीं रही है, ठीक है। तो वही हाल है कि आप समझ सकते हैं कि फूट डली हुई है और इसका कोई और फायदा उठा लेता है, ठीक है। तो यही आप लोगों को याद रखना होगा बिम्सटेक के बारे में, और सार्क के बारे में भी कुछ पॉइंट आपको याद रखना होगा, ठीक है। इनसे क्वेश्चंस पूछ लेता है।